बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राष्ट्रीय राजनीति में दस्तक देने के लिए तैयार हैं। राज्यों का समर्थन हासिल करने के लिए नीतीश कुमार राज्यों के हितों का सवाल उठा रहे हैं। नीतीश कुमार ने कहा है कि राज्यों को अपेक्षाकृत अब कम सहयोग केंद्र का मिल रहा है और बगैर स्पेशल स्टेटस के कुछ राज्यों का विकास संभव नहीं है।
कौन सा काम कर रहे हैं? कोई काम होता है साहब? खाली सब चीज होता है। अब राज्यों को तो पैसा घट रहा है, पहले जितना मिलता था उससे भी कम घट रहा है, लेकिन फिर भी पता नहीं क्या हो रहा है। अब भाई हम लोग तो चले गए थे, फिर लौट आए, तो इसलिए तो अलग बात है जो देख रहे हैं हम लोग आजकल। अब कहा भाई बिहार इतना पिछड़ा राज्य है, आप बोलिए हम लोग कितने दिन से कह रहे थे विशेष राज्य का दर्जा दीजिए, तो विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला। अगर विशेष राज्य का दर्जा मिला होता तो आप समझिए तो यहाँ के लोग जो हैं, इस जिले के लोग, बिहार के चीज कितना बढ़िया काम करके कितना मेहनत करते हैं। हम लोग जब से मेहनत किए हैं तब से ही लोगों की आमदनी बढ़ने लगी है। लेकिन विशेष राज्य का दर्जा अगर मिल गया होता तो आज कितना आगे बढ़ा होता और राज्य के विकास, देश के विकास में भी कितना इसका ज्यादा योगदान होता।
कल तक तो सब कुछ ठीक ठाक था, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश तरक्की कर रहा था, ये बात नीतीश जी बोल रहे थे। अब गठबंधन से अलग हुए तो राज्यों के हित की चिंता आपको सताने लगी। केंद्र की सरकार ने पहले भी कहा है कि जब तक पिछड़े राज्य विकसित राज्यों की श्रेणी में नहीं आएंगे तब तक देश तरक्की नहीं करेगा और उसके लिए केंद्र हर संभव सहायता उपलब्ध करा रही है। केंद्रीय करों में जो राज्यांश होता था उसको बत्तीस प्रतिशत से बढ़ाकर बयालीस परसेंट किया गया और पिछड़ों राज्यों को अलग से सहायता दी जा रही है, बिहार जैसे राज्य को अलग से पैकेज दिया गया। तो नीतीश कुमार जी अपनी अक्षमता को छुपाने के लिए तोहमत केंद्र पे लगा रहे हैं। जो आरोप वो मढ़ रहे हैं, मुझे लगता है कि ये इसमें तथ्य कम है, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। राज्यों की हित की बात करके जो राज्यों के क्षत्रप नेता हैं उनका सहयोग लेना चाहते हैं, उनके महत्वाकांक्षा से पूरा देश परिचित है कि अति महत्वाकांक्षा के शिकार हो गए हैं, मृग तृष्णा के शिकार हो गए हैं। विशेष राज्य का जो दर्जा का आलाप है ये बंद होता है फिर शुरू हो जाता है। अब मैं पूछता हूँ कि जिन राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा पहले से मिला हुआ है, क्या वो राज्य विकसित हो गए क्या? सहूलियतें चाहिए, सुविधाएं चाहिए, आर्थिक सहयोग चाहिए।
वो मिल रहा है बिहार को। अलग से केवल नाम का टैग लग जाए विशेष राज्य का दर्जा, उससे विकास हो जाएगा क्या? उसके लिए विजन चाहिए, दृष्टि चाहिए। जो पैसा मिला उसका तो सदुपयोग नहीं कर पा रहे नीतीश कुमार। आपका पूरा वक्त तो ख्याली पुलाव पकाने में जा रहा है। छः महीना इधर, फिर साल भर उधर, दो साल इधर, उलट पुलट करने में लगे हुए हैं। और अब आपका तो ध्यान बिहार पर है नहीं।
जब आप इंडियन पूरे कंट्री का आप स्ट्रक्चर देखिएगा तो हमारे जो संविधान निर्माता थे, उन्होंने भारत को एक संघीय देश बनाया जिसमें केंद्र सरकार का भी प्रोविज़न होगा और as well as state government का भी प्रोविज़न होगा। संविधान निर्माता ने ही ये इंटेंशनली किया कि सेंटर को ज़्यादा एम्पावर किया जाए और स्टेट को थोड़ा सा कम एम्पावर किया जाए, जिसमें असेंबली और ये पार्लियामेंट का जो स्ट्रक्चर है। जब उसको फिस्कल फेडरलिज्म में ले आइएगा, जब वित्तीय ढांचा का जब आप बात करेंगे तो उसमें भी सेंटर का जो रेवेन्यू कलेक्शन है वो करीब करीब 68 परसेंट है और स्टेट का 32 परसेंट है। उसको डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए एक जो मेथड एडॉप्ट किया जाता है, उसमें फाइनेंस कमीशन का अपना रोल है, जिसमें भारत सरकार के जो मद में टैक्स कलेक्शन होता है, उसको फिर नेक्स्ट जो नेट प्रोसीड होता है टैक्स कलेक्शन का, उसको एक फाइनेंस कमीशन के डेवोल्यूशन फार्मूला से डेवोल्यूट किया जाता है। टाइम टू टाइम उसमें रिव्यू होता है अलग अलग फाइनेंस कमीशन के द्वारा। अभी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन चल रहा है। लेकिन जब आप एक्चुअल कलेक्शन देखिएगा, उसमें गवर्नमेंट का पॉलिसी चलता है और उसमें गवर्नमेंट का एफर्ट झलकता है। तो आप पिछले दो तीन सालों में देखेंगे तो जो केंद्र सरकार का जो टैक्स डेवोल्यूशन है वो धीरे धीरे घट रहा है। जब आप देखिएगा जो 18-19 में जो टैक्स कलेक्शन जो भारत सरकार से जो प्रोसीड बिहार सरकार को मिलता था टैक्स के रूप में, वो करीब तिहत्तर हज़ार करोड़ था, तिहत्तर हज़ार छः सौ तीन करोड़। वो उन्नीस बीस में घट के तिरसठ हज़ार करोड़ हो गया, दस हज़ार कम हो गया। फिर अगेन बीस इक्कीस में देखिएगा तो और घट गया। जब आपको ज़्यादा पैसे का ज़रूरत है कोविड जैसे महामारी से जूझने के लिए, और आप आपका स्टेट दस परसेंट के रेट से गति से मूव कर रहा है इकोनॉमी, तो उसमें आपको और इन्वेस्टमेंट का ज़रूरत है, जिससे इकोनॉमिक्स का जो मल्टीप्लायर एंड एक्सेलरेटर इफेक्ट है वो और ज़्यादा पेस से काम करे, तो उसमें सेंट्रल सपोर्ट का अहम रोल है बिहार जैसे राज्यों में। जब आप इसको नेशनल पर्सपेक्टिव में देखिएगा तो भारत सरकार या केंद्र सरकार में जो आपका मेन क्वेश्चन था कि बैकवर्ड स्टेट कहाँ आते हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो टेम्परामेंट है वो डेवलप्ड स्टेट के प्रति ज़्यादा स्क्यूड है, वो डेवलप्ड स्टेट से ज़्यादा डिटरमिन होते हैं। जो रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ सीएसएस हुआ है, जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हुआ है, उसमें जो केंद्रांश घटा है और राज्यांश बढ़ गया है। बिहार सरकार जैसे, बिहार जैसे राज्य के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि हमारा जो अपना कलेक्शन है उससे हमको अपनी योजनाएँ, अपनी जो स्कीम है उसको इम्प्लीमेंट करना है। यदि वो स्कीम, वो पैसा यदि हम सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स में यदि लगाने लगेंगे तो वहाँ पे हमको ऑलरेडी जहाँ रेवेन्यू क्रंच से गुजर रहे हैं वहाँ पे और हमको प्रेशर होगा। इसलिए भारत सरकार को चाहिए, जैसे फाइनेंस कमीशन में भी आप देखिएगा तो रेवेन्यू डिफिसिट ग्रांट मिला है जो बड़े बड़े राज्य हैं जिनका वेल्थ बहुत अच्छा है, पंजाब, महाराष्ट्र और केरला जैसे राज्य को मिला है रेवेन्यू डिफिसिट ग्रांट, और बिहार भी रेवेन्यू डिफिसिट हो रहा है बिहार में। ये डिलिबरेटली नहीं हो रहा है, पेंडेमिक से जूझने के बाद हमको होना ही है, क्योंकि हम एक डेवलपिंग स्टेट हैं, तो वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को हमको भी रेवेन्यू डिफिसिट ग्रांट देना चाहिए।
स्वाभाविक है, किसको सूट नहीं करेगा। अगर राज्यांश घट रहा है और ये केंद्र पर दबाव बनाएँगे कि राज्यांश बढ़ना चाहिए तो कौन राज्य को खराब लगेगा? अगर ये कह रहे हैं कि केंद्र जो हमसे वायदे की थी उस पर वो खरी नहीं उतर रही है तो किसको अच्छा नहीं लगेगा? अगर कोई राज्य का बंटवारा ही इसी ग्राउंड पर हुआ था कि आपको हम स्पेशल स्टेटस देंगे और स्पेशल स्टेटस उसको नहीं मिला, उसको लेकर के इनकी आवाज़ मुखर होगी तो किस राज्य को अच्छा नहीं लगेगा? और स्वाभाविक है कि जब सारे मुद्दे उनके इंटरेस्ट के साथ ये करेगा, मेल खाएगा, तो स्वाभाविक रूप से उनका समर्थन इनको मिलेगा। ये मनोवैज्ञानिक गेम तो ये खेलेंगे। नीतीश कुमार जी जब nda के साथ जाते हैं तो इनका ये जो स्पेशल स्टेटस वाली जो बात है वो ठंडे क्यों बस्ते में चली जाती है, कुंद क्यों पड़ जाती है? और जैसे ही ये nda से बाहर निकलते हैं मजबूती के साथ ये कहते रहते हैं कि हमको विशेष राज्य का दर्जा चाहिए। अगर विशेष राज्य का दर्जा बिहार डिजर्व करता है तो चाहे आप nda के साथ रहें या nda के बाहर रहें, ये आवाज़ तो हमेशा उठनी चाहिए थी। बीच बीच में इनकी आवाज़ दब क्यों जाती है? एक पार्ट। दूसरी पार्ट, जो विशेष राज्य के दर्जा की बात है तो कई राज्य इसकी लाइन में खड़े हैं। तेलंगाना खड़ा है, उड़ीसा खड़ा है, बिहार खड़ा है, कितने राज्यों को दिया जाएगा विशेष राज्य का दर्जा? और जब ये प्रोविज़न पार्लियामेंट में जब तक बनेगा नहीं तब तक इनकी मांग राजनीतिक मांग हो सकती थी, हो सकती है, व्यवहारिक मांग नहीं होगी। रह गई दूसरी बात की जो राज्यांश को लेकर के जो इनके सवाल हैं, वो सवाल में दम है कि जो बिहार जिस तरह से पिछड़ा राज्य है, नीति आयोग की रिपोर्ट में हर इंडेक्स में ये कमज़ोर दिखता है, जब तक इसको विशेष सहायता केंद्र से नहीं मिलेगी, इसके राज्यांश के पैसे समय पर नहीं मिलेंगे, बिहार आगे नहीं बढ़ पाएगा। और स्वाभाविक है कि बिहार देश को दिशा देता है, बिहार अगर पिछड़ेगा तो देश पिछड़ेगा।
नीतीश कुमार ने बिहार के पिछड़ेपन का मुद्दा एक बार फिर जोर शोर से उठाया है और कटघरे में केंद्र सरकार को खड़ा किया गया है। हालाँकि भाजपा का मानना है कि बिहार में जो कुछ विकास दिख रहा है वो केंद्र सरकार के बदौलत है और नीतीश कुमार अपने राजनीतिक महत्वाकांक्षा के चलते दोषारोपण कर रहे हैं। रंजीत, ईटीवी भारत, पटना।